अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? अच्छा, इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था Isometric Exercises के बारे में, जो कि पिछले टॉपिक में मैंने आप लोगों को कंटिन्यू करवाया था। आज उसी को ही कंटिन्यू करेंगे, उसकी characteristics और इफ़ेक्ट्स पढ़ेंगे Isometric ट्रेनिंग के, ठीक है। कुछ पॉइंट्स इसमें दिए गए हैं, इंटेंसिटी हो गई, ड्यूरेशन, रेपिटेटिव कॉन्ट्रैक्शन वगैरह, ठीक है। इसको वन बाय वन डिस्कस करते हैं कि क्या चीज़ है। तो सबसे पहला जो पॉइंट है intensity of muscle contraction. Intensity होता है बेटा लोड, ठीक है, कि एक मसल को जब हम Isometric करवा रहे हैं उसके ऊपर तो कितना लोड डालना है, कितना डाल सकते हैं हम जो कि सेफ़ है, ठीक है। तो वो होता है sixty percent of muscle maximum voluntary contraction. अब सिक्सटी परसेंट क्या है कि सिक्सटी परसेंट ये है कि मसल जितना मैक्सिमली कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, लोड उठा सकता है, ठीक है, उसका सिक्सटी परसेंट देना है। तो ये मैनुअल में तो नहीं होगा क्योंकि मैनुअल में हम क्वांटिटी को मुहैया नहीं कर सकते, ठीक है। इसी तरह ये जो मैकेनिकल है, कोई लोड, कोई डंबल वगैरह उठाया है, उसमें हम ये दे सकते हैं कि सिक्सटी परसेंट आपने मैक्सिमम जितना उठा सकते हैं उसका सिक्सटी परसेंट उठाना है, ठीक है। तो ये हमारा इंटेंसिटी के बारे में हो गया। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं ड्यूरेशन ऑफ मसल एक्टिवेशन, ठीक है। मसल एक्टिवेशन के लिए ड्यूरेशन कितना चाहिए एक मसल को कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, तो ये हमारे पास isometric contraction should be held for six second और no more than ten second. तो ये इसमें क्या है कि हम जो होल्ड करवाते हैं वो सिक्स सेकेंड के लिए करवाते हैं, एक रेपिटेशन के बाद छः सेकंड के लिए उसको होल्ड करवाते हैं, फिर next repetition no more than ten second, यानी कि टेन सेकंड से ज़्यादा हम नहीं करवा सकते, ठीक है। ये एक स्टैंडर्ड जो दिया गया आपकी बुक में, ये वो ड्यूरेशन है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं जा सकते। ये आप लोगों ने ऐसा याद रखना है, ये एम सी क्यूज़ में भी आ सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास जो पॉइंट आता है वो है रेपिटेटिव कॉन्ट्रैक्शंस, कि हमने आइसोमेट्रिक्स करवानी तो उसकी कितनी फिफ्टीन से ट्वेंटी रेपिटेशन, ये आपकी बुक में नहीं लिखा हुआ, मैंने मेंशन कर दिया क्योंकि हम यूजुअली यही करवा रहे होते हैं, यही स्टैंडर्ड होती हैं, फिफ्टीन से ट्वेंटी रेपिटेशंस करवा रहे होते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आता है joint angle and mode specificity. तो इसमें क्या है कि gain in muscle strength occur only और closely adjacent to training angle. अब ट्रेनिंग एंगल क्या है, एक स्पेसिफिक एंगल होता है, ठीक है। तो हमने उसके no more than ten second in other direction from training angle, training angle से आपने किसी भी डायरेक्शन में टेन डिग्री से ज़्यादा नहीं जा सकते, ठीक है। यहाँ मैं बना के दिखाती हूँ आपको। एक पेशेंट है, ठीक है, वो लेटा हुआ है, हम उसको लिटा देते हैं स्पाइन लाइन में और हम उसको नी की आइसोमेट्रिक्स करवाते हैं या हैमस्ट्रिंग की करवाते हैं। जैसे फुट बना दिया मैंने और इसको कहना है कि प्रेस करे तो नी पे देखिए एक स्पेसिफिक एंगल बन रहा है, ठीक है। तो पेशेंट का नी इससे ज़्यादा बेंड नहीं कर सकता, बस इसी पे कर सकता है। तो ये हमारे पास क्या है, ट्रेनिंग एंगल है, तो हमने इसी के ऊपर ही कराना है, ठीक है। तो इसको joint angle and mode specificity कहते हैं, ठीक है। फिर आता है हमारे पास नेक्स्ट सोर्स ऑफ रेजिस्टेंस, तो वो क्या हो सकता है, मैनुअल भी हो सकता है, पुशिंग इमूवेबल ऑब्जेक्ट, ठीक है, बॉडी ब्लेड्स हो सकते हैं। बॉडी ब्लेड एक इक्विपमेंट है, इंस्ट्रूमेंट है, ये आप गूगल कर लेना, ठीक है। इसमें हम शोल्डर की या डिफरेंट एक्सरसाइज कर सकते हैं क्योंकि ये स्ट्रेच होता है उसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। स्टेबिलिटी बॉल जैसे जिम बॉल्स होती हैं, ठीक है। तो ये सारे वेज हैं, तरीके हैं जिन जिन से हम रेजिस्टेंस एक्सरसाइज दे सकते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है dynamic exercise. Muscle contract and change its length either shorten or lengthen, ठीक है। इसमें ना जॉइंट का एंगल भी चेंज हुआ है, मसल की लेंथ भी चेंज हुई है। मसल या तो शॉर्ट हो सकता है या मसल जो है वो लेंथन हो सकता है। दो टाइप्स हैं, कंसेंट्रिक और ईसेंट्रिक, ठीक है। तो कंसेंट्रिक देते हैं क्या है, form of dynamic muscle loading in which tension in a muscle develop and physical shortening of muscle occur as an external force is overcome, ठीक है। इस पे मसल शॉर्ट होता है और दूसरी जो ईसेंट्रिक है इसमें क्या है, मसल की लेंथनिंग होती है, ठीक है। सेम चीज़ है, थोड़ा सा ओवरव्यू दे रही हूँ। नेक्स्ट में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में ना मैं डिटेल से आप लोगों को बताऊंगी। इसकी एग्जांपल भी देखें। कंसेंट्रिक क्या है कि जब भी आप एक चीज़ जो है यहाँ पे आप पिक्चर में देखें कि लोड जब उठाते हो, ठीक है, ऊपर की तरफ जब लेकर जाते हो लोड को, ठीक है, तो लोड को ऊपर की तरफ लेकर जाना, कैरी करके जाना, वो क्या है आपके पास कंसेंट्रिक मसल वर्क है। इसी तरह लोड को जब आप नीचे लेके जाते हो, ठीक है, नीचे की तरफ जब लेके जाते हो, ग्रेविटी टुवर्ड्स द ग्रेविटी लेके जाते हो, वो आपके पास ईसेंट्रिक है, ठीक है। When lowering of weight क्या है आपके पास ईसेंट्रिक है। इस तरह रेशनल आता है फॉर यूज़ ऑफ कंसेंट्रिक और ईसेंट्रिक वर्क। तो ये हम लोग ना इसमें कंसेंट्रिक मसल कॉन्ट्रैक्शन जो है आपने याद रखना है इसमें कि जब भी बॉडी को एक्सेलरेट करते हैं, ऊपर की तरफ बॉडी ने जाना होता है, तब कंसेंट्रिक मसल वर्क हो रहा होता है। और ईसेंट्रिक तब जब डिसलरेट करते हैं बॉडी को, जब बॉडी का सेगमेंट नीचे आ रहा होता है, कोई भी बॉडी का सेगमेंट, ठीक है। ये दो पॉइंट्स याद रखना ना, फिर आपको याद रहेगा ये ईसेंट्रिक और कंसेंट्रिक। इसकी एग्जांपल भी हैं, ठीक है, जैसे walking up and down stairs, ठीक है, ये वाइवा में समटाइम पूछा जा सकता है, ठीक है। जब ऊपर चढ़ रहे होते हैं आप, स्टेयर्स के ऊपर जा रहे होते हैं, तो वो क्या होता है कंसेंट्रिक मसल वर्क। जब स्टेयर्स से नीचे आ रहे होते हैं तो वो ईसेंट्रिक मसल वर्क होता है, ठीक है। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट इंशाल्लाह मैं आप लोगों को बताऊंगी इसकी जो कंसेंट्रिक और ईसेंट्रिक है इसकी characteristics. Thank you so much.